बहुत बहुत।
जम्मू में इनने वो खड़ा करने की कोशिश क्यों नहीं की? वहाँ क्यों नहीं ऐसे ऐसे लोग पार्टियाँ खड़ी की? यहाँ क्यों की? मुसलमानों में डिवीजन पैदा करने की। मगर यहाँ के लोगों ने दिखा दिया कि तुम कितनी भी कोशिश करोगे डिवाइड करने की, हम डिवाइड होने वाले नहीं। हमने इकट्ठे होके इस रियासत को बनाना, इसको आगे ले जाना। हम नफ़रतों में नहीं रहेंगे। हमने मोहब्बतें कायम की हैं और इंशाअल्लाह आगे भी मोहब्बतें कायम करेंगे। हमने कभी ये नहीं सोचा है। मेरे दोस्त कॉलेज से, स्कूल से कश्मीरी पंडित थे, मैं उनके घर में खाना खाता था। ये उन लोगों का है ना जो हमें ये फ़र्क डालना चाहते हैं ना, नफ़रतें डालना चाहते हैं, ये वही करते हैं। नहीं तो हम लोगों का वही हाल है, हम लोग कभी दूस-, एक दूसरे दू-, अलग नहीं समझते।
Omar Abdullah को आपने सुना, farooq abdulla दोनों को आपने सुना। अजय जांडियाल लगातार हमारे साथ बने हुए तमाम अपडेट्स के साथ। अजय जांडियाल, अब जरा इस रहस्य का खुलासा कीजिए कि आखिर कौन-कौन आज मंत्री पद की शपथ लेता हुआ नजर आ सकता है।
देखिए, मैं आपको बताऊं चंदन, पूरी जो परिस्थितियां हैं वो टोटली बदल गई हैं। कल देर रात तक जो है ये फैसला हुआ था कि नौ मंत्री और Omar Abdullah खुद जो है वो मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे, मगर जो सिचुएशन उसके बाद बदली है उसमें चीजें जो है वो अलग हो गई। अलग इसलिए हो गई क्योंकि जिस तरीके से लगातार आ, आपको बताऊं कि आ, नेशनल कॉन्फ्रेंस आ, के मंत्री आ, जो बने थे, इंडिपेंडेंट जो थे उनको शामिल किया जाना था आ, और कांग्रेस के आ, जो है एक मंत्री को शामिल होना था। वो सारी चीजें इसलिए बन गई, बदल गई हैं क्योंकि अभी भी इस चीज को लेकर कयास लगाया जा रहा है कि जब मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी जो है कश्मीर पहुंचेंगे तब बातचीत हो सकती है और उसके बाद जो है आ, फिर कुछ नेगोशिएशन जो शायद जो है वो सेटल हो पाए। हालांकि अभी तक की जो जानकारी है आ, उसके मुताबिक चार मंत्री अब शपथ लेंगे और उसके साथ एक मुख्यमंत्री Omar Abdullah जो है वो शपथ ले सकते हैं। जो चार मंत्री हो सकते हैं उनमें एक सुरेंद्र चौधरी जो कि नौशहरा से जिन्होंने बीजेपी के स्टेट प्रेसिडेंट रविंद्र रैना को हराया था, उनको जो है आपको बताऊं कि उनको इसमें शामिल किया जा सकता है मंत्रिमंडल में। इसी तरह से एक नाम जावेद राना का चल रहा है जो कि पूर्व मंत्री रह चुके हैं, बड़े वरिष्ठ नेता हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के और मेंढर से उन्होंने जीत हासिल की थी, उनका नाम चर्चा में है। हालांकि नाम जो है वो सतीश शर्मा, शर्मा जो इंडिपेंडेंट है उनका भी चर्चा में है, मगर अब ये चीजें क्योंकि चार नाम आखिरी कौन होंगे उस चीज को लेकर कहीं ना कहीं थोड़ी देर में जो है वो स्थिति साफ हो पाएगी। वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के वरिष्ठ नेता जो हैं कौन-कौन जो है वो हो सकते हैं जो कश्मीर से, ये अब देखना होगा।
बिल्कुल, और निगाहें सबकी इस बात पर होगी कि आखिर किस तरीके से कौन-कौन मंत्री जो है वो पद की शपथ लेते हुए चुने हुए विधायक नजर आते हैं। लेकिन एक और बड़ा सवाल जो साफ तौर पर यहां पर नजर आ रहा है अजय जांडियाल, वो एक ये कि एक तरफ तो इंडिया अलायंस के तमाम बड़े नेता जो है वो नजर आ रहे हैं। अभी अखिलेश यादव की तरफ से एक फोटो भी ट्वीट की गई है जिसमें वो बीच में नजर आ रहे हैं Omar Abdullah और farooq abdulla के, इसके अलावा सुप्रिया सुले, डी राजा समेत तमाम जो इंडिया गठबंधन के नेता हैं वो पहुंच रहे हैं। महबूबा मुफ्ती को भी निमंत्रण दिया गया है क्या अजय जांडियाल?
देखिए, ये एक कहीं ना कहीं औपचारिकता रहती है महबूबा मुफ्ती, क्योंकि पूर्व सीएम रह चुकी हैं जम्मू कश्मीर की। इसी तरह से अगर आप देखें तो भारतीय जनता पार्टी के भी नेताओं को तमाम जो पूर्व मंत्री हैं, पूर्व एमएलए रह चुके हैं, उनको भी ये निमंत्रण गया होगा। आ, मगर कौन कौन शामिल होता है वो जरूरी है, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी ने एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहा है। ऐसे में देखना होगा कि महबूबा मुफ्ती पहुंचती हैं या नहीं। उनको निमंत्रण जरूर भेजा गया है और इसके बाद जो है स्थिति जो है थोड़ी देर में साफ हो जाएगी। साढ़े ग्यारह बजे जो है वो शपथ ग्रहण समारोह जो है वो शुरू हो जाएगा और उसके बाद चीजें जो है वो साफ होंगी कि कौन मंत्रिमंडल में शामिल होगा, कौन कौन पहुंच रहा है। और एक, एक चीज आपको और बता दूं कि जो जानकारी है, ना सिर्फ जो वीवीआईपी हैं, मगर क्योंकि 10 सालों के बाद जो है Oath ceremony जम्मू कश्मीर में सरकार बनने जा रही है, Oath ceremony हो रही है, तो जो तमाम मंत्री बनने थे, उनके जो समर्थक थे, उनके जो परिजन थे, वो पहले से ही पिछले दो दिनों में लगातार कश्मीर पहुंचे हुए हैं। और इसीलिए ये जो कार्यक्रम रखा गया वो एसकेआईसीसी में रखा गया, जहां पर एक बड़ा हॉल मौजूद है, जहां पर जो लोग आए उनको वहां पर बैठने की जो है प्रॉपर व्यवस्था जो है वो मिल पाए, इस चीज को पूरा सुनिश्चित करने के लिए।
बिल्कुल, वो तमाम व्यवस्थाएं नजर आ रही है। और इंतजाम एसके आईसीसी में कितने लोगों के किए गए हैं अजय जांडियाल? क्योंकि कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस जिस तरीके से उत्साहित नजर आ रही है, Omar Abdullah को हमने सुना। एक और इंटरेस्टिंग बात ये नजर आई जब हम Omar Abdullah और farooq abdulla दोनों को सुन रहे हैं जीत के बाद से, Omar Abdullah जहां एक बहुत ही डिसाइसिव टोन के साथ लगातार मीडिया को संबोधित कर रहे हैं, वो बार-बार सेंटर और स्टेट के अच्छे रिश्तों की वकालत करते हुए नजर आ रहे हैं। 370 पर भी जो उनका स्टैंड था वो बदला हुआ सा नजर आता है। तो वहीं दूसरी तरफ farooq abdulla आक्रामक मूड में ही अभी भी नजर आते हैं, बार-बार कहते हैं कि हमने दिखा दिया कि जम्मू के अवाम जो है उसके मन में क्या है, दिल में क्या है।
देखिए, ये अब आपको बताऊं चंदन, ये एक सियासी बयान रहते हैं, क्योंकि जिस तरीके से अगर आप देखें तो लगातार भारतीय जनता पार्टी अगर farooq abdulla ये कहेंगे कि उन्होंने जम्मू के केंद्र सरकार को और बीजेपी को दिखा दिया, तो जम्मू में तो नेशनल कॉन्फ्रेंस जो जो हिंदू बहुल एरिया है उसकी बात करें तो उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है वो कामयाब नहीं हो पाई, चाहे वो उधमपुर है, चाहे वो अरे आप देखें रियासी का इलाका है या फिर जम्मू कठुआ का इलाका है, सांबा का इलाका है, यहाँ पर उनको जीत हासिल नहीं हुई है, इसलिए उनको उनतीस सीटें बीजेपी को हासिल हुई हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस को सबसे ज़्यादा जो मेजोरिटी मिली है वो कश्मीर में मिली है। तो ये कहा जा सकता है कि जो चुनाव हुए हैं उसने एक बार फिर से मैंडेट जो है ऐसा दिया कि जिसमें कश्मीर और जम्मू को अलग खड़ा किया है। और पिछली बार जब सरकार बनी थी तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल का अलायंस हुआ था, नेशनल कॉन्फ्रेंस तब नहीं थी, उसकी जगह पीडीपी थी और पीडीपी और बीजेपी का गठबंधन हुआ। इस बार जो है वो चीज़ें बदली हैं। इस बार नेशनल कॉन्फ्रेंस को सीटें तो मिल गई मगर गठबंधन के लिए भारतीय जनता पार्टी नहीं है। इसीलिए आप देखें तो Omar Abdullah ने बार बार एक बयान दिया कि हम कोशिश कर रहे हैं कि जम्मू को पूरे तरीके से जो है वो पावर में रखा जाए, रिप्रेजेंटेशन दी जा सके, मगर वो दी कैसे जाएगी अब देखना होगा। जो निर्दलीय जीते हुए हैं आ, उसमें सिर्फ एक सतीश शर्मा है जो जम्मू डिस्ट्रिक्ट से हैं, उसके अलावा बाकी जो तमाम है नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग वो आ, जो बॉर्डर जो डिस्ट्रिक्ट हिली डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहां जीते हुए हैं।
यही मेरा अगला सवाल भी था कि जब इक्वल रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं Omar Abdullah, तो उनके पास विकल्प के तौर पर तो बहुत कम ऑप्शंस हैं। जम्मू से तो निर्दलीय ही हैं जिनका समर्थन है, तो क्या निर्दलियों में से भी किसी एक के पास एक हैवीवेट मंत्रालय मंत्री पद जो है वो देकर नेशनल कॉन्फ्रेंस ये भरोसा जम्मू की आवाम को दिलाने की कोशिश करेगी कि हमारा लक्ष्य जम्मू और कश्मीर दोनों का सर्वांगीण विकास है, भले ही हमें जम्मू में वोट मिले हो ना मिले हो, जीत मिली हो ना मिली हो।
देखिए चंदन, बिल्कुल, हालांकि बयानबाजियां तो बड़ी हुई मगर इतने ज़्यादा मंत जो इंडिपेंडेंट है वो जीते नहीं हैं। इस बात का जवाब मुझे लगता है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ज़्यादा बेहतर तरीके से दे सकती है। शेख बशीर साहब हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। बशीर साहब, ये बताइए कि जम्मू में तो कोई इंडिपेंडेंट जो जीते हैं उनमें सिर्फ एक नाम है, जम्मू वर्सेस कश्मीर जो मैंडेट मिला है उस मैंडेट का ऑनर कैसे किया जाएगा? पिछली बार बीजेपी ने पीडीपी से गठबंधन किया, इस बार नेशनल कॉन्फ्रेंस बीजेपी के साथ नहीं जा रही है, तो कैसे आप जस्टिस कर पाएंगे?
जी, पहली बात यह है कि मैं नहीं समझता हूँ कि ये जो मैंडेट है इसमें कोई शक नहीं है कि जम्मू डिस्ट्रिक्ट की या उधमपुर से डिस्ट्रिक्ट की जो सीटें हैं उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस को, क्योंकि हमने ये अलायंस को दी थी सीटें, हमने यहाँ इलेक्शन नहीं लड़ा। जम्मू के अंदर जो सीटें हार गए हम, नगरोटा और क्या नाम है नॉर्थ, जम्मू नॉर्थ, तो आपने देखा होगा कि अच्छा खासा वोट है, हार जीत चलती रहती है, लेकिन वोट हमने भी लिया है। और लाइकवाइज मैं जम्मू, जब आप जम्मू कहते हैं तो जम्मू आप ये कहिए कि किश्तवाड़ से लेके पुंछ मंडी तक, तो जम्मू में हमने सात सीटें जीती हैं।
मगर वोट लिया है।
जम्मू से जो सीटें लड़ी हमने सतारह, सतारह में से सात जीती हैं। और वो सीटें दो तीन सीटें जो हैं
पावर में कैसे रखेंगे जम्मू को, ये बताइए।
पावर में मैं आपको बताता हूं कि जो मैंडेट जम्मू का है, नेशनल कॉन्फ्रेंस वचनबद्ध है कि जो जम्मू के लोगों ने मैंडेट दिया है उस मैंडेट को ऑनर किया जाएगा और जम्मू के लोगों को कोई शिकायत नहीं होगी। और पास्ट में भी पास्ट में भी बीजेपी ने जम्मू के अंदर पोलराइजेशन करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। बड़े बड़े लीडरों ने जम्मू के अंदर बहुत बड़ी बातें की, उसके बावजूद जो मैंडेट है वो ऐसा नहीं है जो उन्होंने किया। वो तो वो
चर्चा चर्चा ये भी है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है अंदर खाने से बीजेपी के साथ जो है कहीं आने वाले समय में दिख सकती है, क्योंकि इसीलिए Omar Abdullah साहब की बयानबाजियां बदली हैं, सॉफ्ट हुए हैं केंद्र के प्रति।
बिल्कुल अजय जांडियाल, इंतजार साढ़े ग्यारह बजे का है।
पहली बात है कि कोई बयानबाजी नहीं है।
कब शपथ ग्रहण के लिए तमाम जो तमाम चुने हुए विधायक है वो मंच पर पहुंचेंगे और तब पिक्चर जो है वो पूरी साफ हो जाएगी कि आखिर मंत्रिमंडल में कौन-कौन शामिल होगा। ये देखिए, ये तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। अखिलेश यादव पहुंच चुके हैं। इसके अलावा इंडिया गठबंधन के तमाम नेता आपको इस वक्त नजर आ रहे हैं। सुप्रिया सुले इसमें नजर आ रही हैं। इसके साथ ही साथ किस तरीके से Omar Abdullah और farooq abdulla के ठीक बीच में अखिलेश यादव हैं। इसके अलावा सुप्रिया सुले आपको नजर आ रही है, डी राजा और साथ ही साथ तमाम जो नेता हैं इंडिया गठबंधन के अलग-अलग राजनीतिक दलों के, उनकी यहाँ पर मौजूदगी है। तो कहीं ना कहीं ये जो शपथ ग्रहण है आज जम्मू कश्मीर में Omar Abdullah का, ये एक शक्ति प्रदर्शन है जो इंडिया गठबंधन की तरफ से किया जा रहा है। राहुल गांधी भी आपको बता दें कि अब से कुछ देर में जानकारी सामने आ रही है कि पहुंचेंगे शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लेने के लिए। इसके साथ ही साथ निमंत्रण तमाम मेहमानों को और खास तौर पर इंडिया गठबंधन के सभी शीर्ष नेताओं को दिया गया है। लगातार उनकी जानकारी भी आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख पा रहे हैं।